नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में मिनी ब्राउज़र एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि Mini Browser एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में आकर आपको सर्च करना है Mini Browser और ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर गाइस अगर आप इस एप्लीकेशन के डिटेल्स वगैरह देखना चाहते हो तो नीचे की साइड में आके अबाउट this app वाला ऑप्शन होगा, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस एप्लीकेशन की पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन क्या है, इसमें क्या क्या फीचर मिलने वाले हैं, कैसे यूज़ करना है, सब कुछ यहाँ पर आपको जो है लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आके आप जो है पढ़ सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ से बैक आकर आप अगर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़ रेटेड वगैरह चेक करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो फोर पॉइंट जीरो इसको स्टार मिले हुए हैं, वन थाउजेंड इसके रिव्यूज़ है, रेटेड थ्री प्लस है और वन लाख प्लस इसकी जो है डाउनलोडिंग है, यहाँ पर आप जो है देख सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक ब्राउजर एप्लीकेशन है, इसके अंदर आप जो है ब्राउजिंग कर सकते हो, जैसे आप गूगल में करते हो उसी तरीके से इसमें भी आप जो है ब्राउजिंग कर सकते हो, ठीक है ना। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइस जैसे यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर गाइस कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। अब गाइस जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐड शो होगी, तो आपको क्या करना होगा, ऐड को क्लोज करना है, ठीक है ना। ऐड को क्लोज करने के बाद कुछ इस तरह से एप्लीकेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है सोशल ब्राउजर लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा और गाइस इस तरह से आपको सामने जो है बहुत सारी एप्लीकेशंस आ जाएगी, ठीक है ना। जो कि गाइस यहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली इसके अंदर आप जो है एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, उसके अंदर आप जो यूज़ कर पाएंगे। जैसा कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है। अब इनके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे उनके लिंक पर आप जो है चले जाएंगे, ठीक है ना, वेबसाइट के ऊपर चले जाएंगे। जैसे गाइस यहाँ पर आप जो थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर privacy policy rates this app का ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद अगर आपको कोई सर्च करना है तो यहाँ पर सर्च बार पे क्लिक करके आप जो है सर्च कर सकते हो, जो भी सर्च करना है यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर गाइस आपको जो बहुत सारे ये जो ऑप्शंस है इनमें से भी गाइस यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर अगर आपको क्लिक करके इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। तो गाइज यहाँ पर हम क्या करेंगे, किसी भी एक एप्लीकेशन के ऊपर यहाँ पर हम जो है क्लिक करेंगे, ठीक है ना। जैसे किसी को भी यूज़ करना है तो यहाँ पर कर सकते हो। कोई अगर हमें यहाँ पर सर्च करना है तो डायरेक्टली यहाँ से हम सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पर जैसे आप गूगल में सर्च करते हो उसी तरीके से यहाँ पर सर्च बार पे क्लिक करके आप जो भी सर्च करना चाहते हो वो सर्च भी कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो है इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं। तो इंस्टाग्राम के ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि एक छोटी सी एड आएगी जिसे हमें यहाँ पर क्लोज करना होगा।
उसके बाद देखते तो यहाँ पर हमारे सामने जो इंस्टाग्राम आ चुका है, ठीक है ना। अब गाइस यहाँ पर जो गेट the Instagram app वाला ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली इंस्टाग्राम की ऐप हमें यहाँ पर जो ओपन हो जाएगी। और गाइस यहाँ पर यहाँ से अगर वेबसाइट से हमें लॉगिन करना है तो लॉगिन वाला भी ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से भी हम जो है लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करना है या फिर किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो यहाँ से आप डायरेक्टली उस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो, या फिर उस यहाँ से डायरेक्टली उस ऐप के अंदर भी आप जो है जा सकते हो, ठीक है ना। तो इस तरह से इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।